पंदरह अगस को प्रधान मंत्री के आर्थिक सलाकार बीबेग दिवराव ने लेख लिखा कि नया सम्मिदान बनना चाहिए एक राश्ट एक चुनाव और इंडिया हटाना भारत से बाबा सहब ने इंडिया को जोड़वाया था इस पर भी अगर बहुजन समाज दली समाज जागरित नो है तो मुर्दा है मरा है आगे तो मरना ही है जब सम्मिदान खतम हो जाएगा मोदी ने अपनी छवी चपकाने के लिए किया है और जगहों पर भी जी टॉंटी का सम्मिलन हुआ और अमीर देशों में वहाँ पांच्छा सो करोड में निपड़ गया यहाँ पर चार हजार करोड से ज़्यादा यह बात जंता को बताने के जुरूत है किसान को आप छह सो रुप हजार देते हो और लेकिन एक आदबी को आप छह हजार चार सो करोड माप करते हैं तो यह अमीरों की सरकार है अडानी की सरकार है और गरीब मरता जा रहा है हमले हो रहे हैं क्या कहना जाएगे इसलिए पाच नौंबर को बहुजन समाज के द्वारा रेली रामनिला मैदान दिल्ली में किया जा रहा 15 अगस को प्रधान मंत्री के आर्थिक सलाकार बीबेग दिवराव ने लेख लिखा कि नया सम्विदान बनना चाहिए एक राष्ट एक शुनाव और इंडिया हटाना भारत से बाबा सहम ने इंडिया को जोड़वाया था एक क्या क्या दरसाता है सम्विदान खात्मा इस पर भी अगर बहुजन समाज दली समाज जागरित नो है तो मुर्दा है मरा है आगे तो मर नहीं है जब सम्विदान खतम ह हो जाएगा मैं इसलिए आज यहां पर हर्दोई में हजारों का सम्मेलन हुआ यहां से हजारों लोग पांच नौंबर को दिल्ली की रामलिला मैदान में जाकर के सम्मिदान को बचाएगी जब तक लाखों की पब्लिक के कठा नहीं होगी सरकार चेते ताने के लिए जन्बल दिखाना पड़ा है बड़ा खुलासा हुआ है जी ट्वेंटी को लेकर जी ट्वेंटी में जो खर्च पूरा आया वो चार अजार छेस्सो करोड का बोल रहे हैं और इसके ताथी साथ चांदी के बरतन में उनको खाना खिला जा रहा है जबकि देश पांच किलो राशन क्या होता है नमक चाहिए टेल चाहिए गपड़ा चाहिए वड़ना चाहिए तेल चाहिए लेकिन इस गरीब देश के इस तरह से पानी की तरह मोदी ने अपनी छबी चपकाने के लिए किया है और जगहों पर भी G20 का सम्मेलन हुआ और अमीर देशों में वहाँ पांच्छा सो करोड में निपड़ गया यहाँ पर चार हजार करोड से ज़्यादा यह बात जनता को बताने के जुरूत है यह GTV का सुभाज चंद्रा जिसको जिसका लगबग 400-600-600 करोड रुपए का लोन माफ कर दिया गया एक किसान को आप 600-1000 देते हो और लेकिन एक आदबी को आप 6400 करोड माफ करते हैं तो यह अमीरों की सरकार है अडानी की सरकार है और गरीब मरता जा रहा है गरीब होता जाए अपने स्पीच भी आप उनकी सुनेंगे लगातार में डालूंगा उसको आप सुनिएगा लगातार वो जिस तरीके से बहुजन समाज को लेकर जो खुलासे चल रहे हैं उसको लेकर डॉक्टर उधित राज ने पांच नॉम्बर को दिल्ली के राम लिला मैदान में बड़ी रहली का आवान यहां हर्दोई में किया है और जिस तरीके से यहां पर पब्लिक आई हुई थी हजारों की संग्या में यहां पर डॉक्टर उधित राज को सुनने के लिए लोग आई हुए थे हर्दोई में अलग-अलग जिलों से यहां पर सुनने के लिए लोग आई हुए थे फरुकाबाद हो इताबा हो और तो तमाम उत्तरपर देश के जो जिले हैं वहां से लोग डॉक्टर उधित राज को सुनने आए थे और मुद्दा सिर्फ एक ही था कि देश में संभिधान बचाना है वो संभिधान जिसने इस देश के बहुजनों को हक अधिकार दिये उनको लणने का अधिकार दिया उनको पढ़ने का अधिकार दिया उनको घर में रहने का अधिकार दिया तो उसी संभिधान को बचाने के लिए 5 नमबर को राम लिला मैदान में एक बड़ी रैली होने वाली है आप बने रहे हैं मेरे साथ